गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में एक बार फिर से आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में राश्ट्रकूर्ट सास्कों का इत्यास में योगदान क्या रहा इसके बारे में अध्यन करेंगे तो देखेगा राश्ट्रकूर्ट सास्कों के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहते हूं कि राश्ट्रकूर्ट थे कौन राश्ट्रकूर्ट राजवन्स कोन सा राजवन्स था ठीक है तो इससे पहले भी हमने ये वीडियो बनाया है उसको आप देख सकते हैं इससे आपको राश्ट्रकूर् भारत मंद्धे भारत ओर उत्री भारत के बड़े भूबाग पर राज्य ने करने वाला राजवंस था इसांब राज़ेका की निव दंतिदुर्क नामक वैक्ति ने डाली थी और 1950 के चालुक्यों के सासन को समाप्त करके अपनी राजधानी मान्ने खेत में राश्ट्र कूट राजवंस के नियव डाले थी। ठीक है अब देखिएगा होता क्या कि जो वात्तापी के चालू के अशासथ की इरती वर्मा 2 है इसके समय में मानने खेत के राश्ट्रकूर्ट परबल होने लगे थे। राश्ट्रकूर्ट वन्स का जो सेंस्था पके ये हमने पहले भी आपको बताया है ये दंती दुर्ग था। इसने क्या किया कि मालव, कोसल, स्रीशेल तथा कलिंग के राजों को जीता और अपने सक्ति को विष्टित कर लिया था। तथा इसने उत्री महरा राश्ट्र गुज्रात पर अधिकार कर लिया और रास्ट्रकूर्ग राजवन्स की नेंव डाली थी। ठीक है। अब देखेगा कई महतोपुन सासक ऐसे हुए हैं रास्टरकूट वंस में जिसके बारे में एकजाम में कई बार पूछा जाता है उनी सब सासकों के बारे में हम आपको यहां पर बताएंगे तो चलिए पढ़ते हैं रास्टरकूट सासक सबसे पहले है दंती दूर्ग तो जो यह दंती दूर्ग यह 736 से 756 इस्वितक सासक रहा था ठीके अब जो दंती दूर्ग इसने क्या क्या चालू के समराजे को प्राजित करके रास्टरकूट समराजे की निम डाली थी दंती दूर्ग ने उजय नीमे हिरने गर्बदान किया था तथा उन्होंने महराजा दी राज, परमेश्वर, परमभंडारक और जैसी उपादिया धारण की थी तो देखेगा दंती दूर्ग ने अपना जिवन चालू के सामन्त के रूप में प्रारम किया था उसने एक दिर्ग काली राजे की नीम डाली थी दंती दूर्ग के विजय बियानों के बारे में हमें दोस रोतों से पता चलता है पर्थम समागत पत्र तथा द्वित्य एलोरा का दसावतार गुफा अभिलेग दंती दूर्ग की विजय का इरादा पूरव तथा पस्सिम का चेत्र था तथा वैं चालू कियों के गठ करनाटक को नहीं छोड़ना जाता था उसने मालवा पर आकर्मन किया जो उस समय गुर्जर परतिहरों के अधिन था तथा इसे अधिकार में कर लिया मालवा पर अपने विजय के उल्लास में उसने उज्जेन में हिरने गर्वदान उत्सव किया था उसके कुछ दिनों के बाद वैं मद्धे पर्देश के महा कोसल या 36 गड़ छेत्र में गया उसके बाद उसने अपने श्वामी चालू के राजा कीरती वर्मन सेकेंड पर आकर्मन किया तथा अपने आपको पूरे दक्षन का श्वामी गोसीत कर दिया परंतु इस विजय के बाद वैं ज्यादा दिनों तक जिन्दा नहीं रहा था तो यह है आपका दंति दूर्ग अगला सासक आता है क्रिश्न पर्थम यह जो क्रिश्न पर्थम है यह राश्ट्रकूर्ट राजवन्स के सबसे योग्य सासको में गिना जाता है इसे क्रिश्न राजपी कहा गया है ठीक है कृष्ण पर्थम का जो इसने क्या किया कि जो एलोरा है उसमें पहाड काटके कैलाश मंदिर बनवाया था ठीक है और यह जो कैलाश नात का मंदिर है यह दर्विड कला का अनुपम उधारण है ठीक है और क्या होता है कि जो कृष्ण पर्थम है इसने राजा दिराज परमेश तो देखेगा जो दंती दूर के इसके कोई संतान नहीं थी, इसके बाद गद्धी पर दंती दूर के चाजा कृष्ण पर्थम आये, महाराश्रियम करनाटिक में अपने इस्तिती मजबूत करने के बाद कृष्ण पर्थम दक्षिन के तरफ बढ़े, उन्होंने गंगा वाड शिरी पूरुस को अपने अधिनस्त के रूप में सासन की अनुमति देकर वे वापस लोट कई, पूरम में ट्रिश्ण पर्थम का मुकाबला वेंगी के चालू के उसे हुआ, उन्होंने राजकुमार गोविंद को वेंगी भेजा, जहांके सासक विजा दिते फस्ट ने बि शिला खंडिये पत्थरों को काट कर बनाये गए मंदिर का निमान करवाया, जिसे अब केलास के नाम से जाना जाता है, कई बार क्यूशन पूस लेते हैं कि केलास जो मंदिर है, ये कोन शी शैली में बनावाया है, इसका निमान किष्ण ने करवाया था, ठीक है, अगला शा अपने छोटे भाई दुर्वे के बरोशे छोड़ दिया, दुर्वे एक महत्व कांग सी वेक्ति था, उसने स्विम गद्दी पर कबजा कर लिया था, ठीक है, अब आता है आपका दुर्वे, तो ये जो दुर्वे है, ये गुर्जर परतिहार राजा वत्सराज और पाल र जो दुर्वे है, इसको धारा वर्स भी कहा गया है, और इसकी उपादी कोन कोन सी है, नीरुपम, काली वलब, और आपकी सिरी वलब, ठीक है, अब देखेगा दुर्वे, के बारे में अपन डीटेल से पढ़ते हैं, गद्दी पर आने के तुरंत बाद, दुर्वे ने उन को धंटित करना प्रारम किया, जिन होने उसके भाई का साथ दिया था, ठीक है, उसके बाद, दुर्वे ने उत्तrभारत के राजनेती पर नियंदरन इस्तापित करने का सासिक प्रियास किया, जिसे साथ वहनों के बाद, कोई भी दक्षिन भारतिय सकती नहीं कर पाई थी, उस समय उत्तर भारत में स्रेश्टा के लिए वत्सराज पर्तिहार तथा बंगाल के पाल सासक द्रमपाल के बीश संगर से चल रहा था जब वत्सराज दोआ में दरहमपाल के साथ युद्रत था दुरुए ने नरमदा पार कर मालवा पर बिना जदा परतिरोत का सामना किये ही क्या कर लिया अधिकार कर लिया था उसके बाद वा कनोज के तरफ बढ़ा तथा वत्सराज को इतनी बूरी तरह प्राजित किया कि उसे राजस्तान के रेगिस्तान में सरण लेनी पड़ी उत्तर के और बढ़ते हुए दुरुए ने गंगा यमना दोआप छेतर में दरहमपाल को प्राजित किया था साही सहर कनोज के तरफ न जाकर धुरुए लूट के बड़े भंडार के साथ वापस लूट गया धुरुए ने सियाहसर पर बैठने के बाद वेंगी के चालू के नरेश विश्णु धरवर्धन पल्लव नरेश दंती वर्मन्थ था मैशोर के गंगों को प्राजित किया उत्तर भारत के दोनों राजा परतापी और महत्रकांगसी थे और उनके राजियों की दक्सनी सिमाएं रास्ट्रकुट राजे के साथ लगती थी अता है ये स्वाभविक था कि इनका राष्ट्र कुटों के साथ संगर्श हो ये संगर्श धुरूए के समय में ही सुरू हो गया था पर उसके उत्रादिकारियों के सासनकाल में इसने बहुत उग्रे रूप धारन कर लिया सूरों में दुरुवे के सकती अपने भाई गोविंद के साथ संगर्ष में वेती तुई अनेक सामंद राजा और जागेदार दुरुवे के विरोधी थे और गोविंद का पक्स लेकर युद के लिए तत पड़ थे दुर्वय ने उन सब को प्रास्त किया और अपने राज्यों में सुवेवस्ता इस्तापित कर दक्षिन की और आकर्मन किया मैसूर के गंगवन्स को प्रास्त कर उसने काची पर हमला किया और पल्लव राज को एक बार फिर राश्ट कुटों की दिनता स्विकार करने के लिए विवस्त किया दक्षिन की विजे के बाद वा उत्तर की और बढ़ा सबसे पूर्वे भिन्माल के गुर्जर परतिहा राजा वस्तराज के साथ उसकी मुठपेड हुई वस्तराज प्रास्त हो गया अब धुरुवे ने कन्नोज प्राकर्मन किया इस समय कर्णोज का राजा कोन था? इंद्रा युद था अब क्या जो इंद्रा रुदे धुरुवे का सामना नहीं कर सका और रास्ट्रकूट विजेता की दिनता को श्विकार करने के लिए विवस हुआ धुरूए रास्ट्रकूट वन्सका पहला सा सकता जिसने कन्योज पर अधिकार करने है तू पुत्री पक्सिय संगर्स में भाग लेकर पर्तिहा नरेश वत्सराज यंपाल नरेश धरमपाल को प्राजित किया उसने गंगा यमना दुआप तक अधिकार कर लिया था कन्योज के राजियों को अपना वन्स वर्ति बनाने के उपलक्से में धुरूए ने गंगा और यमना को भी अपने राज चिन्नों में सामिल कर लिया था धुरूए के चार पुत्रे थे कौन-कौन थे कारक, स्थम, गोविंद और इंद्र कारक की मर्थ्व पिता से पहली हो गई थी, बाकी बचे तीनों बेटों में से राजा ने सबसे योग्य गोविंद को अपना उत्रादिकारी चुना, तदा यूवराज बना दिया था अब आता आपका गोविंद थर्ड अब देखेगा, गोविंद सान्ती के साथ पत्पे आया था, लेकिन सिग्रही उसे अपने बड़े भाई इस्तम के विरूत का सामना करना पड़ा, जिसने गदी के दावे को निरस्त कर उसे राजा बनाया था इस्तम को प्राजित करने तथा दक्सिन में अपनी स्तिती मजबूत करने के बाद, गोविंद ने भी अपना ध्यान उत्तर भारत की राजनेती स्तिती की तरफ मोड़ा, गोविंद ने उत्तर भारत के तरफ रुख किया, तथा नागबड सेकिंड को प्राजित किया, नाग राजों के अलावा उत्तर भारत के दूसरे राजों को भी गोविन थर्ड ने प्राजित किया था ठीक है अब आता आपका अमोग वर्स फैस्ट अब देखेगा जो अमोग वर्स फैस्ट है ये गोविन थर्ड के बाद गद्डी पर उसका पुत्र सार्वा आया जिसे अमोग दूसरा नाम क्या था सार्व था उसे अपने 64 वर्स के लंबे सासनकाल में सांती नसीव नहीं हुई थी ठीक है उसे अपने सासनकाल में अपने सामनतों के अनेक विद्रों का सामना करना पड़ा तता अपने सक्तिसाली पड़ोंशियों से यूद करना पड़ा अमोग वर्स फर्स्ट है इसे क्या है कि सांती धर्म और साहिते में ज्यादा रूची थी और इसके जो दर्बार में जिन सेन जो आदि पुरान का लेखक है महावीराचारी जो गनित सार का जो लेखक है और यह मतलब दोनों क्या है जिन सेन और महावीराचारी यह अमोक वर्स के दर्बार म थे और ये कंणड के परसित गरंथ कविराज मार्ग और परशनोत्र मालिका की रचना इसने की थी ठीक है अब क्या होता है कि जो अमोक वर्स है इसके जीवन के का जो पहले का जो समय है उसमें इसका जुखाव है ये जैन दरम की ओर हो गया तथा आदी पुराण के लेखक जिन सेन उनके मुखे सिक्सक हुए तो जो अमोक वर्स है इसका मुखे सिक्सक कोन था जिन सेन ठीक है जो आदी पुराण का लेखक था अमोक वर्स है ये खुद भी एक लेखक था तदा इसने साहित्ते कारूं को भी सांद दिया था जैसे आपने पहले आपको बताया है कि कंदडवासा में कविता पर पहली फुस्तक कवी राजमार्क के लेखक कौन थे अमोग वर्स फेस्ट उन्होंने मानने खेत नगर का निर्मान करवाया तथा वहां एक वेशाली महल भी वेभवसाली महल भी बनवाया था अमोग वर्स ने मानने खेत को राश्ट्रकूट की राजदानी बनाया तो राश्ट्रकूट की राजवन्स की जो राजदानी वे मानने खेत थी ये किसने बनाय थी अमोग वर्स ने ये जैन मतावलम भी होते हुए भी हिंदू देवी देवताओं का समान करते थे जैनाचा पारिये के उपदेश से उसकी प्रवर्ती जैन हो गई थी अब आता आपका कृष्णा थर्ड तो जो कृष्णा थर्ड है यह राश्ट्रकूर्ट राजवन्स का अंतिमहानशासक था इसके दर्बार में कन्नड भासा के कवी पामपॉन वैं रन जो दर्बारी जो लेखत थे वो रहते थे और यह जो तीनों कवी हैं यह कन्नड भासा के त्री रतन कहलाते थे तो कन्नड भासा के त्री रतन कौन-कौन थे पामप, पौन और रन ठीक है और यह किसके दर्बार में थे कृष्णा तृत्य के दर्बार में थे अब देखेगा जो कृष्ण थर्टी है ये न तो एक अच्छा सासक था और ना ही एक उसल स्यनादेच था उसकी एक मात्रूप लब्दी गुजराज साखा की समाप्ती थी वह सिर्फ अपने आपको बोज फेस्ट के विरुत खड़ा कर पाया तथा वेंगी और चोलों के साथ उसके युद काफी विनासकारी सिध हुए अपने पिता अमोग वर्ष की तरह कृष्ण भी जैन ध्रमावलं भी था अब अगला सासक आता है इंद्र थर्ड क्रेशन सेकिंड के बाद उसका पोता इंद्र थर्ड आया अपने महान पूर्वजों का गोरव बढ़ाते हुए इंद्र ने गुर्जर परतिहाराजा महिपाल के साथ युद छेड़ दिया उसने कनोज पर अधिकार कर लिया वेंगी के सासकों के लिए समसें उत्पन कर उसने अपने परतिनिदी को वहां की गद्दी पर बिठा दिया था अब आता है अमोग वर्स सेकिंड इंद्र सेकिंड के बाद उसका पुत्र अमोग वर्स सेकिंड आया परन्तु गद्दी पर आने के एक वर्स के अंदर उसकी मर्तियों जाती है और उसकी जगह उसका छोटा भाई गोमिंद आता है गोमिंद फॉर्थ गोमिंद एक रूर शासक था जिसके विरूद व्यापक असंतोस था जनता में उसके एक सर्दार ने गोमिंद फॉर्थ के सासन को समाप्त करने में व्यापक सयोग दिया तथा सत्ता अमोग वर्ष थर्ड के पास इस्ताना अंद्रित हो गई थी अब आता है अमोग वर्ष थर्ड परसासन के बदले धर्म में इनकी ज्यादा रूची थी सासन का कारिय यूवराज कृष्ण थर्ड के हाथों में था अब आता आपका कृष्ण थर्ड गद्दी पर आने के बाद कृष्ण ने कुछ वर्ष परसासन को सुधारने में बिताया कृष्ण ने चोल राजे पर अचानक हमला कर कांची तथा तंजोर पर अधिकार कर लिया चोलों को इसे उबढ़ने में कुछ वर्ष लग गए तथा नो सो अधन्चास इस्सा पूरव में उत्तरी आर कोट में ताल कोलम का निर्णाएक युद लड़ा गया कृष्ण ने दक्षिन की ओर बढ़ते हुए केरल तथा पंड़ाय सासकों को भी प्राजित किया तथा कुछ समय तक रामेश्वरम पर उसका अधिकार रहा उनसे जीते हुए परदेश में अनेक मंदिरों का निर्मान करवाया जिसमें रामेश्वरम के कष्ण वेश्वर तथा गंद मातंड मंदिर मसूर है अपने लंबे सासनकाल में क्रिश्ण थर्ड का तोड़न यी मंदलम पर पूरा अधिकार रहा जिसमें आरकोट चिंगले पूट तथा वेलोड जिले थे अपने अधिकास पूरूजों की तरह है क्रिश्ण थर्ड ने भी वेंगी के मामले में रूची ली परंतु वेंगी में राश्ट कूर सासन ज्यादा लंबा नहीं चला अपने सासन के अंतिम दिनों में क्रिश्ण ने मालवा के परमार सासक हर्स सियाग पर आकमन किया तता उज्जयन पर दिखार कर लिया क्रिश्ण के समय से राश्ट कूर सासन का पतन प्रारंब हो जाता है वह राज्जय के उन समन्ति गति वीदियों से अनभिग्य था जो राज्जय के बीचों बीच इस्तिते तार दावडी को जागीर के रूप में तैलप के देने से उत्पन कुई थी ठीक है तता जिस से र कुछ वर्षों में ही तैलप इतना सक्तिसाली हो गया कि उसने राश्टर कूर्टों को उखाड फेगा तता कल्याणी के पस्षी में चालू के वन्सकी स्तापना की ठीक है अब आता है खोटिक तो क्रिश्ण थर्ड के बाद उसका भाई खोटिक आया उसके सासनकाल में सियाक में लगा था सियाक ने राश्टर कूर्ड राजधानी माल खेद पर आकर्मन किया थता खोटिक इस अपमान के साथ ज्यादा दिनों तक जिन्दा नहीं रह पाया उसके बाद उसका बतिजा करक शेकिंड आया करक सेकिंड जब करक गद्दी पर आया उस समय तक राजधा की परतिष्टा को काफ़ी नुकसान हो चुका था नए राजधा के कुशासन के कारण इस्तिती और भी खराब हो गई थी सामन स्वाभव रूप से किंद्रिय सत्ति को चुनूती देने लगे तता उन में से एकने गद्दी पर आने से अठारा महिने के अंदर करक से उसका दक्षण का राजे छेल लिया और वहता चालू के वनसका तेल सेकिंड जिसे तेलप भी कहा गया है अब देखेगा इंपोर्टेंट बात यह है कि तेलप द्वित्य है ये विक्रमा दित्य चत्तूर तथा बोन था देवी से उत्पन हुआ था पहले वह राष्ट्रकूर सास्ट कृष्ण तृत्य की दिनता में बीजापूर में सासन कर रहा था धीरे धीरे उसने अपने सत्त का विस्तार करना प्रारम किया कृष्ण तरतिय के उत्रादिकार यूं जिनमें खोटिक तथा कृष्ण करक द्वित्य के समय में राष्ट्रकूर्ट वन्स की स्थितिय वो कमजोर हो गी थी महत्व कांग्सी जो तेलप है इसने इसका लाभ उठाया और 974 इस्वे में उसने राष्ट्रकूर्टों की राष्टानी मानने खेत प्राकर्मन कर दिया यूद में करक वे मारा गया तता राष्ट्रकूर्ट रज्जे पर तयलप का दिखार हो गया था ठीक है तो देखेगा इस वीडियो में हमने राष्ट्रकूर्ट सासकों के बारे में जानकारी प्राप झाल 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 झाल